नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आप देख रहे हैं ई विद्या चैनल नंबर दस। आप सभी का स्वागत करती हूँ मैं रेणु भट्ट अपने इस लाइव इंटरेक्शन में जो हम लेकर आए हैं Social Science के टेंथ स्टैंडर्ड के स्टूडेंट्स के लिए। अब बच्चों, आपके लिए हम एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक लेकर आए हैं। वो टॉपिक है Minerals and Energy Resources, यानी कि खनिज और ऊर्जा संसाधन क्या होते हैं वो आपको बताया जाएगा आज के इस सत्र में। और जैसा आपको पता है कि Mineral और Energy Resources बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है हमारे लिए, तो कैसे हम उन्हें प्राप्त करते हैं और कैसे उन्हें हम बचा भी सकते हैं या कैसे उनका वर्गीकरण किया जाता है, इन सभी के बारे में आपको इस सत्र में डिटेल में जानकारी दी जाएगी। और ये सभी जानकारी आप तक पहुंचाने के लिए हमारे साथ हमारे स्टूडियो में जुड़ चुके हैं हमारे एक्सपर्ट। तो चलिए आप सभी का परिचय करवाते हैं उनसे। आप हैं Dr_Birbal_Luniwal सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्ते।
अपने सभी देखने वालों को हम बता दें कि सर असिस्टेंट प्रोफेसर हैं department of education in social sciences N I E N C E R T New Delhi में। कोई भी क्वेरी आपके मन में आ रही हो या कुछ ज़्यादा जानना चाहते हैं तो आप अपनी सभी बातें हम तक पहुंचा सकते हैं फ़ोन कॉल के ज़रिए। आप हमें कॉल करेंगे हमारे टेलीफोन नंबर पर जो है double eight double zero double four zero double five nine, या फिर आप ईमेल के ज़रिए भी अपनी प्रतिक्रियाएं हम तक पहुंचा सकते हैं। आप हमें करेंगे ईमेल, हमारा ईमेल एड्रेस है D T H dot class tenth at the rate C I T dot N I C dot I N. यदि आप इस सत्र के बारे में कोई भी प्रश्न या प्रतिक्रिया देना चाहते हैं तो आज के इस सेशन की डिटेल ज़रूर इंक्लूड कीजिएगा। और जब तक आप हमसे जुड़ते हैं हम फटाफट अपने आज का ये सत्र शुरू करते हैं। सर, हम आपके पास आएंगे और आपसे हम बहुत ही संक्षेप में जानना चाहेंगे कि आज जो हम टॉपिक लेकर आए हैं mineral, mineral and energy resources, तो क्या कुछ आप स्पेशल लेकर आए हमारे बच्चों के लिए?
जी। जी।
जी।
देखिए, Mineral और Energy Resources हैं हमारे जो दैनिक जीवन है, डेली लाइफ है, उसमें मिनरल्स हम काफ़ी यूज करते हैं। मिनरल्स के बिना हम डेली लाइफ में आ, कुछ भी काम आगे नहीं हो सकता है। मिनरल्स हैं वो हमारे जीवन में, जैसे कि हमारी अर्थ है, अर्थ का जो ऊपरी भाग है, क्रस्ट है, क्रस्ट में डिफरेंट टाइप के मिनरल्स मिलते हैं और उनको डिफरेंट अलग-अलग जो परिशोधन की जो विधियां हैं उनके माध्यम से हम उनको अलग करके हमारे दैनिक जीवन में उपयोग करते हैं। एक सुई से लेकर एक बड़े से बड़े जो एरोप्लेन या रेलगाड़ी तक है वो डिफरेंट मिनरल या जो मेटल्स होते हैं मिनरल से ही बनती है। इसमें दो तरीके रहता है, मिनरल्स और एक Energy Resources. मिनरल्स और Energy Resources में जैसे पेट्रोल है, कोयला है, ये भी हमारी अर्थ सर, सर जो सरफेस है उसी में मिलते हैं।
Mineral और Energy Resources हैं वो हमारे जैसे दैनिक जीवन में जो कि जैसे मान लो अपन रसोई का कोई सामान है, सिलेंडर है या जो बर्तन है या जो जो भी चीज़ हमारे जैसे घर में काम आने वाली जैसे साइकिल है, मोटरसाइकिल है, कुछ भी जो दैनिक जीवन में हम यूज करते हैं वो सब मिनरल से ही बने होते हैं। तो हमारे जीवन में जो है, हमारे लाइफ में, डेली लाइफ में इसका बहुत ही बड़ा इंपॉर्टेंस है। मिनरल्स की एक दूसरी बात करें, जैसे मिनरल्स हैं, हम डेली टूथ ब्रश करते हैं। टूथ ब्रश में जैसे डिफरेंट जो क्रीम होती है उसमें भी डिफरेंट टाइप के मिनरल्स देखने को मिलते हैं। उसमें जैसे सिलिका है या या सिलिका है या टाइटेनियम ऑक्साइड है, इस तरह के जो मिनरल्स हैं वो उसमें भी देखने को मिलते हैं, जो कि हमारे को डेली हमारे जैसे दांत हैं उनको साफ़ करने के यूज़ में लिए जाते हैं। तो जी
जी, तो ये तो बात हुई कि आज हम इस सेशन में क्या कुछ पढ़ने वाले हैं। बच्चों, आपको ब्रीफ में बताया गया, तो फटाफट शुरू करते हैं। ये सत्र से सवाल से हम शुरू करना चाहेंगे। हमारा जो टॉपिक है खनिज और ऊर्जा संसाधन, ये क्या होते हैं, हम सबसे पहले यही जानना चाहेंगे। जैसे आपने बताया कि बहुत ज़रूरी है और हमारी डेली रूटीन का बहुत गहरा और इम्पोर्टेंट पार्ट भी है, तो इसके बारे में डिटेल में इंफॉर्मेशन हम आपसे लेना चाहेंगे सर।
जी। जी देखिए, पहला आता है कि मिनरल्स क्या हैं।
जी
मिनरल्स क्या हैं तो एक homogeneous naturally occurrence of substance with a definable definable internal structure, यानी कि कोई भी जो समरूप तत्व हैं जिनका जो कि एक निश्चित उनका कोई ना कोई एक केमिकल स्ट्रक्चर होता है, उसको हम लोग मिनरल्स बोलते हैं। मिनरल्स बहुत सारे की नेचर में जो प्रकृति है हमारी उसमें अलग अलग फॉर्म में देखने को मिलते हैं। कहीं पर ये बहुत ही सॉफ्ट तरीके से जैसे टाल टाल्क होता है या डायमंड के रूप में जैसे हीरा होता है, अलग अलग फॉर्म में देखने को मिलते हैं। तो बहुत ही सॉफ्ट भी हैं और बहुत हार्ड जो मिनरल हैं वो भी देखने को मिलते हैं। इनका जो अलग अलग जो है मिनरल्स हैं, इनकी जो नेचर में है वो अलग अलग इनकी केमिकल जो कंपोजिशन है वो अलग अलग होती है। इनका कलर है, इनका हार्डनेस है, इनकी क्रिस्टल का जो फॉर्म है या इनकी जो डेंसिटी है वो भी अलग अलग देखने को मिलती है। तो मिनरल्स के बारे में हम ये कहेंगे कि समरूप जो तत्व जिनका कोई ना कोई एक सब्सटेंस है जो कि इनका कोई ना कोई डेफिनेटली एक केमिकल जो स्ट्रक्चर होता है उसको हम लोग मिनरल्स बोलते हैं। जी
जी, तो सर ये तो बात हुई मिनरल्स की कि मिनरल्स क्या होते हैं, आपने इतने अच्छे तरीके से बताया। यहाँ पर हम आपसे जानना चाहेंगे, जब हम खनिजों की बात करते हैं तो ये प्राय किन शैल समूहों से, जिन्हें हम रॉक ग्रुप्स भी कहते हैं, किन से प्राप्त होते हैं, ये भी हम जानना चाहेंगे सर।
जी देखिए, जो आप लोगों ने पिछली कक्षाओं में पढ़ा होगा कि जो रॉक्स हैं वो तीन तरह की होती हैं। एक इग्निशियन रॉक होती है, एक मेटामॉर्फिक रॉक होती है और एक सेडिमेंट्री रॉक्स होती हैं। तीन तरह की रॉक्स होती हैं और जो मिनरल्स हैं इन्हीं रॉक्स में देखने को मिलते हैं। तो कौन से मिनरल्स हैं, कौन सी रॉक्स में देखने मिलता है, तो इसमें एक जो वर्ड आता है अयस्क, अयस्क जिसको हम लोग और बोलते हैं, और क्या है कि और जो है वो डिफरेंट टाइप के अलग-अलग जो मिनरल्स हैं उनका एक कंपोजिशन, एक मिश्रण के रूप में जो, जो अर्थ सरफेस से निकालते हैं उसको हम लोग अयस्क या और बोलते हैं। और ये और है वो डिफरेंट चट्टानों को काट कर हम लोग निकालते हैं। तो चट्टानें आपने या जो रॉक्स हैं उनका पिछली कक्षाओं में आप लोगों ने जो पढ़ा कि ये तीन तरह की देखने को मिलती हैं, जिनमें इग्निशन रॉक है, तो दूसरी मेटामॉर्फिक रॉक्स हैं और तीसरी सेडिमेंट्री रॉक्स हैं। इन रॉक्स में तीनों में ही अलग-अलग फॉर्म में जो मिनरल्स हैं वो देखने को मिलते हैं। जैसे अलग-अलग हम देखें तो जो इग्निशन रॉक है या मेटामॉर्फिक रॉक्स हैं उनमें वीन और लोड्स के रूप में ये देखने को मिलते हैं, यानी कि विभिन्न प्रकार के जो दरार हैं या जो भ्रंश हैं या उनके बीच में जो दरारें होती हैं उनके बीच में इस तरह के जो मिनरल्स हैं वो देखने को मिलते हैं। इसमें कौन-कौन से मिनरल हो सकते हैं, जैसे कॉपर है, कॉपर जो जिसको हम तांबा बोलते हैं, जिंक है, जस्ता जिसको बोलते हैं हम लोग, ये जो है वो ज़्यादातर वीन और लोड्स के रूप में देखने को मिलते हैं। दूसरा जो आता है लेयर्स के रूप में, यानी कि जो बीट्स या लेयर्स के रूप में जो देखने को मिलती हैं, जैसे सेडिमेंट्री रॉक्स हैं। जैसे पहले वाला भी मैंने बताया कि बीट्स और लोड्स जो होते हैं, हमारी अर्थ जब बहुत पहले जब अर्थ का बनी थी उसमें जो ऊपरी पृष्ठ है उसका जो क्रस्ट एरिया है वो बहुत ही गर्म था और डिफरेंट टाइप के जो मिनरल्स हैं वो गैसियस या लिक्विड फॉर्म में थे, और वो उस समय जब ऊपर की तरफ आए उन तो उसके जमाव से, उनके जमाव से डिफरेंट टाइप की जो लोड्स और वीन्स, दरारें, भ्रंश, इनमें उनका धीरे धीरे ठंडा होने से जमाव हो गया और वो उनमें देखने को मिले। तो वो इग्निशन रॉक्स और मेटामॉर्फिक रॉक्स में देखने को मिलता है, जबकि जो दूसरा जो कई मिनरल्स हैं वो लेयर्स के रूप में भी देखने को मिलते हैं, जैसे आयरन का है या चूना पत्थर है या अलग-अलग तरीके के जो जैसे सॉल्ट है, इस तरह के जो मिनरल्स हैं वो लेयर्स के रूप में सेडिमेंट्री रॉक्स में देखने को मिलते हैं।
हम्म।
ऐसे ही डिकम्पोजिशन, बहुत सारी जो आपने अर्थ सरफेस के ऊपर जैसे वाटर है, वाटर से डिकम्पोज होकर के या बहुत सारी जो सेल है वो पानी जो वाटर है उसके अंदर सोल्यूबल होकर के अलग हो जाती हैं, जबकि जो मिनरल्स होते हैं वो रुक जाते हैं, बच जाते हैं।
हम्म।
तो ऐसी जो डिकम्पोजिशन होकर सरफेस पे जो रॉक्स हैं उनके माध्यम से जो मिनरल्स जो बनते हैं उनमें स्पेशली जैसे एल्यूमिनियम जो है जिसको बॉक्साइट बोलते हैं वो इस तरह से अर्थ के ऊपर देखने को मिलता है। ऐसे ही एल्यूवियल डिपॉजिट या प्लेसर डिपॉजिट, जैसे बहुत सारे की जो ऊंचे पार्ट हैं, माउंटेन है या उनका जो नीचे का भाग है वहाँ पर इस तरह के या जो रिवर हैं उनके आसपास का जो पार्ट है वहाँ बहुत, वहाँ पर एल्यूवियल डिपॉजिट या प्लेजर डिपॉजिट के रूप में बहुत सारे के मिनरल्स हैं वो देखने को मिलते हैं। और स्पेशली ये जो मिनरल्स हैं जैसे को गोल्ड है या सिल्वर है, प्लेटिनम है, इस तरह के जो हैं वो इस तरह से एल्यूवियल डिपॉजिट के रूप में देखने को मिलते हैं। ऐसे ही बहुत सारे के जो मिनरल्स हैं हमको वो ओशियन से भी प्राप्त होते हैं। कौन कौन से मिनरल हैं? जैसे जैसे सोडियम है, मैग्नीशियम है या ब्रोमाइन है, ये जो ओशियन का वाटर होता है उसके अंदर घुले हुए मिलते हैं, या बहुत सारे की जो एक तरह से मैग्नीज जो ग्रेन्यूल्स होती हैं, मैग्नीज ग्रंथियाँ जो होती हैं उसमें डिफरेंट टाइप के मैग्नीज है या अलग जो कई मिनरल्स हैं वो वहाँ पर पाए मिलते हैं हम लोगों को। तो ओशियन वाटर भी एक तरह से मिनरल्स का रॉक्स के साथ साथ में जो इनका डिपोजिशन है वो ओशियन में भी देखने को मिलता है। तो हम लोग यहाँ पर देख रहे हैं कि पांच तरह से जो है मिनरल्स का जो एक तरह से ऑक्यूरेंस है वो हमको देखने को मिलता है कि वीन्स और लोड्स, जिनको हम भ्रंश, खांच या दरारें जो बोलते हैं उनमें हमको मिनरल्स मिलते हैं। और उसके एग्जाम्पल हम देखते हैं कि जिंक है या कॉपर है, इस तरह के मिनरल्स यहाँ देखने को मिलते हैं। ऐसे ही जो बीट्स और लेयर्स वाली हैं कि बहुत से सालों में धीरे धीरे जो सेडिमेंट्स हैं वो जमते चले गए और जमने से जो है बहुत सारी लेयर हैं वो जमती चली गई। तो इस तरह का जो मिनरल्स हैं जिसमें आयरन है या जो चूना पत्थर है या अलग अलग जो जैसे कोयला है, कोयला जो है वो भी इसी तरह का है जो लेयर्स के रूप में नीचे दब गया था और बाद में तापमान और ऊपर से जो प्रेशर है उसकी वजह से वो मिनरल्स हैं वो अलग अलग रॉक्स में कन्वर्ट हो गए हैं। तो और तीसरी जैसे हमने सरफेस रॉक्स के बारे में बताया डिकम्पोजिशन होकर के, तो उसमें एल्यूमिनियम एग्जांपल दे सकते हैं और एल्यूवियल डिपॉजिट या प्लेजर डिपॉजिट है उसमें हम लोग गोल्ड या सिल्वर जो चांदी होती है उसका एग्जांपल हम लोग दे सकते हैं। और ओशियन वाटर में अभी बताया कि जो कैल मैग्नीशियम है, सोडियम है या ब्रोमाइन है, इस तरह के जो मिनरल्स हैं वो हमको ओशियन वाटर से भी मिलते हैं। जी
जी, तो ये तो पांच तरीके रहे कि जिससे हमें मिनरल्स मिल सकता है और इन तरह के रॉक ग्रुप्स में मिलता है। सर यहाँ पर हम मिनरल्स के बारे में और ज़्यादा जानना चाहेंगे और आपसे जानना चाहेंगे इसके क्लासिफिकेशन के बारे में कि मिनरल्स का जो क्लासिफिकेशन है वो कैसे होता है सर?
जी, जो मिनरल्स हैं, जो खनिज हैं उनका हम जो क्लासिफिकेशन है अलग अलग तरीके से क्लासिफिकेशन उनका करते हैं, वर्गीकरण करते हैं।
जी, हम्म।
मिनरल्स हैं स्पेशली जो तीन तरीके से हम लोग आपकी जो क्लास टेन है तीन तरीके से हम लोगों का इसका क्लासिफिकेशन करते हैं। पहला है मेटेलिक, जिसको धातु बोलते हैं, धात्विक जो खनिज होते हैं, और दूसरा एक दूसरा है नॉन मेटेलिक जिनको हम लोग हिंदी में अधातु बोलते हैं, और तीसरा होता है एनर्जी मिनरल्स जिनको हम लोग ऊर्जा के जो खनिज हैं, ऊर्जा के संसाधन खनिज हैं, उनको तीसरे टाइप में रखते हैं। तो मिनरल्स के मेनली तीन टाइप्स हैं, मेटेलिक जिनको हम धातु, और नॉन मेटेलिक अधातु, और तीसरा है एनर्जी मिनरल्स जिनको एक तरह से ऊर्जा के मिनरल्स हैं। इनको मेटेलिक है उनको फिर तीन तरीके से हम डिवाइड करते हैं। जो धातु होती हैं उनको भी हम तीन तरह से डिवाइड कर सकते हैं। पहला है फेरस।
जिसको लोह धातु बोलते हैं। लोह धातु का मतलब होता है कि जिसके अंदर आयरन का कंटेंट होता है। लोहे का जो कंटेंट अगर उस मिनरल्स में देखने को मिलता है तो उसको हम लोग फेरस मिनरल बोलते हैं। जैसे इसके एग्जाम्पल भी हम दे सकते हैं, जैसे आयरन ओर है, मैग्नीज है, कोबाल्ट है, निकिल है, ये सारे के सारे जो हैं वो एक तरह से फेरस मिनरल्स हैं। मेटेलिक हैं लेकिन फेरस ग्रुप में रखते हैं इनको, इनमें आयरन जो है इनमें कुछ कंटेंट आयरन का देखने को मिलता है, तो ये फेरस ग्रुप में आएंगे। एग्जाम्पल ज़रूर आपको यहाँ याद रखना है, मैग्नीज, निकिल, आयरन और कोबाल्ट। इसके बाद नॉन फेरस, जो अधातु, नॉन फेरस धातु ही है लेकिन जिसके अंदर लो कंटेंट नहीं होता है, लोहे का कंटेंट जो आयरन है उसका कंटेंट देखने को नहीं मिलता है, तो उसके अंदर आता है कॉपर, लेड, बॉक्साइट, टिन। ये जो एग्जाम्पल है वो नॉन फेरस मेटल के हैं। तो कॉपर, लेड, टिन और बॉक्साइट जिसको हम एल्यूमिनियम बोलते हैं, ये मेटेलिक है लेकिन नॉन फेरस धातुओं में आते, नॉन फेरस मिनरल्स में आते हैं। और तीसरा प्रेसियस, जिनको हम कीमती धातु भी बोलते हैं, जिसके अंदर बहुत ही महंगी होती हैं, जैसे गोल्ड है, सिल्वर है, चांदी, सोना, और जो प्लेटिनम जिसको आजकल हम वाइट गोल्ड बोलते हैं, तो ये जो है बहुत प्रेसियस जो मिनरल हैं उसमें शामिल है। तो मेटेलिक को हमने तीन पार्ट्स में डिवाइड किया, लोह धातुएं, एलो धातुएं और तीसरा है कीमती धातुएं। और दूसरा जो हम क्लासिफिकेशन है नॉन मेटेलिक, वो जो मेटल नहीं होता है, स्पेशली जिसको जिसमें हम लोग डिफरेंट टाइप के अलग जो मेटल्स हैं जिसमें मेटल नहीं है वो नॉन मेटल है, तो नॉन मेटेलिक में उसका एग्जांपल हम दे सकते हैं माइका, जिसको हम लोग हिंदी में अभ्रक बोलते हैं। तो माइका इसका एग्जाम्पल है, साल्ट है, नमक जिसको सोडियम क्लोराइड है, पोटेशियम है, पोटास है, सल्फर है, ग्रेनाइट है, लाइमस्टोन है, ये सारे के सारे जो मार्बल, सैंडस्टोन, ये जो हैं वो सारे के सारे नॉन मेटेलिक सीरीज में इनको शामिल किया जाता है। तो एग्जाम्पल इसके ज़रूर याद रखना है। दूसरा अधातुओं के एग्जाम्पल क्या हैं, माइका जिसको अभ्रक बोलते हैं, salt, potash, sulphur, granite, limestone, marble, sandstone, ये सारे के सारे एक तरह से नॉन मेटेलिक मिनरल्स हैं। और तीसरे जो हम इसमें मिनरल्स में करते हैं उसमें है कोयला है, पेट्रोलियम है और नेचुरल गैस, जो कि एनर्जी मिनरल्स में आते हैं। तो एनर्जी मिनरल्स तीन तरह तीन है, कोयला, पेट्रोलियम और नेचुरल गैस। तो इस तरह से हम लोग जो मिनरल्स हैं उनका क्लासिफिकेशन करते हैं। तो मेटेलिक, नॉन मेटेलिक और एनर्जी एनर्जी मिनरल्स। मेटेलिक को थ्री पार्ट्स में डिवाइड किया, फेरस, नॉन फेरस एंड तीसरा जो प्रेसियस, जो कीमती धातुएं हैं। और ऐसे ही जो नॉन मेटेलिक एग्जाम्पल हम दे सकते हैं माइका, जिसमें मेटल नहीं होता है, non metallic, mica, salt, granite, limestone, इस तरह के जो हैं। और एक एनर्जी रिसोर्स है जिसे वो एनर्जी के रूप में हम लोग यूज करते हैं।
यानी कि कोयला है, जो डिफरेंट हमारे प्लांट्स हैं या अलग अलग ऊर्जा के स्रोत के रूप में इसको काम में लिया जाता है। तो कोल, पेट्रोलियम और नेचुरल गैस, तो इस तरह से हम लोग मिनरल्स का जो है क्लासिफिकेशन करते हैं। जी।
जी, तो ये तो बात रही क्लासिफिकेशन की, और आपको पता चला कि तीन तरह के क्लासिफिकेशंस हैं, जिसमें फेरस जो है मेटेलिक है, नॉन मेटेलिक है और एनर्जी जो है मिनरल्स हैं। सर, यहाँ पर जो आपने फेरस मिनरल्स की बात की थी, लौह खनिजों की बात की थी, यहाँ पर हम आपसे जानना चाहेंगे कि वो कौन-कौन से हैं और अगर भारत की बात की जाए तो भारत में किन-किन खदानों से इन्हें निकाला जाता है सर?
जी।
जी।
देखिए, इसका जो क्लासिफिकेशन अभी हमने देखा उसमें हम पूरा डिटेल में पढ़ेंगे, लेकिन आज थोड़ा टाइमिंग कम है, इसलिए इसका पार्ट टू और पार्ट थ्री के रूप में हम लोग इसी चैप्टर को आगे भी देखेंगे।
जी।
तो आज हम यहाँ पर एक तरह से लो जो धातुएँ हैं जिनको फेरस मिनरल्स बोलते हैं, उनका डिस्कशन आज हम यहाँ करेंगे। तो जैसे फेरस है, मेटेलिक मिनरल्स है, और इसमें कौन कौन से मिनरल्स आते हैं, जैसे अभी मैंने बताया कि जो आयरन है, कोबाल्ट है, निकिल है, मैग्नीज है, ये जो मिनरल्स हैं वो फेरस मिनरल्स में आते हैं। तो यहाँ पर स्पेशली जो तुम्हारे कोर्स में जो दिया है क्लास टेन में, दो मिनरल्स की यहाँ पर डिटेल दी गई है कि हमारे देश जो भारत में कौन कौन सा एरिया है जहाँ पर इन ये खनिज जो हैं देखने को मिलते हैं। तो पहला देखिए, दो मिनरल्स हैं, आयरन और मैग्नीज। इनकी हम यहाँ पर डिटेल में देखेंगे कि आयरन जो हमारे देश में है वो कहाँ कहाँ पर निकाला जाता है और मैग्नीज है वो हमारे देश में कहाँ कहाँ पर निकाला जाता है। तो देखिए, पहले हम आयरन ओर की बात कर लें। आयरन जो है, पहले आयरन की बात करें तो आयरन जो है वो यहाँ पर हमारे देश में जो है आयरन के प्रचुर भंडार हैं और हम बहुत सारे के जो आयरन है, आयरन का जो अयस्क है, आयरन ओर है, उसको हम लोग निर्यात भी करते हैं, एक्सपोर्ट करते हैं। यहाँ पर देखने की बात है कि आयरन जो है, स्पेशली आयरन जो चार जो उसकी अयस्क हैं वो चार फॉर्म में देखने को मिलता है, हेमेटाइट, मैग्नेटाइट, सीडेराइट, लिमोनाइट, चार इसके टाइप्स हैं। इंडिया में जो ज़्यादातर जो आयरन है वो मैग्नेटाइट और हेमेटाइट जो टाइप है उसका वो देखने को मिलता है, और ये जो है एक तरह से बेस्ट क्वालिटी मानी जाती है, आयरन की जो बेस्ट क्वालिटी है वो मानी जाती है। तो ज़्यादातर हमारे यहाँ पर जो आयरन के जो भंडार हैं वो अच्छी क्वालिटी के भंडार हैं। तो यहाँ पर देखिए, जो ये जो आयरन है वो एक तरह से हमारी इंडस्ट्री का जो मिनरल जो ये आयरन है वो एक तरह से इंडस्ट्री का एक बैकबोन है। हमारी जो इंडस्ट्री है उसके डेवलपमेंट के लिए एक बैकबोन की तरह है, क्योंकि इसे एक इसको हम आधारभूत उद्योग या बेसिक इंडस्ट्री की इंडस्ट्री भी बोलते हैं, क्योंकि सारी की सारी जो मशीनरी है हमारे देश में, जो भी मशीनरी है या अदर जो इंडस्ट्रीज हैं वो इसी इंडस्ट्री के ऊपर डिपेंड रहते हैं। क्योंकि जो आयरन बनता है उसी से चाहे हम आप डेली जीवन में जो भी उपयोग कर रहे हैं, चाहे हम टेलीविज़न है, चाहे हम लोग कार यूज़ कर रहे हैं, मोटरसाइकिल यूज़ कर रहे हैं, रसोई के बर्तन हैं, या और भी बहुत सारी की चीज़ें हैं, कहीं पर भी हम जो भी यूज़ कर रहे हैं तो आयरन जो है सब इंडस्ट्री, दूसरी जो इंडस्ट्री है उनमें भी एक तरह से रॉ मटेरियल प्रोवाइड करता है, इसलिए उसको वो बेसिक इंडस्ट्री या की इंडस्ट्री भी बोलते हैं। यहाँ पर आयरन ओर है वो अच्छा हमारे देश में अच्छी क्वालिटी का मिलता है। साथ ही यहाँ पर मैग्नेटाइट जो है, मैग्नेटाइट जो इसकी जो अच्छी क्वालिटी है, जहाँ पर आयरन की जो मात्रा है नियर अबाउट सेवेंटी परसेंट तक देखने को मिलती है, वो हमारे यहाँ पर देखने को मिलता है, जो कि इलेक्ट्रॉनिक इंडस्ट्री है, हमारी इलेक्ट्रिकल इंडस्ट्री है, वहाँ पर काम आता है। ऐसे ही हेमेटाइट जो है वहाँ पर उसमें near about fifty to sixty percent iron होता है और ये भी हमारे यहाँ पर देखने को मिलता है, लेकिन मैग्नेटाइट से थोड़ा सा परसेंटेज वाइज ये कम और क्वालिटी वाइज थोड़ा सा कम होता है। तो ये दो तरह की जो आयरन ओर हैं हमारे यहाँ पर निकाली जाती हैं। जो मैडम ने अभी पूछा कि कौन-कौन सा एरिया है, कौन-कौन सी खदान है हमारे देश में जहाँ पर हम लोग आयरन को निकालते हैं। तो देखिए, पहला हम यहाँ पर चार बेल्ट हैं हमारे देश जो भारत है उसमें चार बेल्ट हैं, उसकी चार पेटी हैं जिसमें आयरन निकाला जाता है। तो पहली जैसे बेस्ट क्वालिटी जो है वहाँ पर निकलता है, हाई ग्रेड का जो हेमेटाइट जो हमारा यहाँ पर निकलता है वो बादाम पहाड़ जो माइंस हैं, बादाम पहाड़ माइंस हैं वहाँ से निकाला जाता है। और ये मयूरभंज और केंजुअर जो डिस्ट्रिक्ट है, ओडिशा के जो केंजुअर और मयूरभंज जो कि बादाम पहाड़ एरिया की में है, वहाँ पर ये निकलता है। ऐसे ही जो पहली बेल्ट जैसे मैंने बताया ओडिशा झारखंड बेल्ट, ओडिशा और झारखंड वाला जो बेल्ट है वो हमारे देश का बड़ा आयरन उत्पादक एरिया है। तो यहाँ पर बादाम पहाड़ में मयूरभंज और केंजुअर डिस्ट्रिक्ट हैं। और ऐसे ही जो गुआ और नोआ मंडी है जो कि झारखंड स्टेट में पड़ते हैं, ये हमारी पहली पेटी है और यहाँ पर हेमेटाइट टाइप का बेस्ट क्वालिटी का आयरन निकाला जाता है। ऐसे ही दूसरा जो है हमारी है दुर्ग एंड बस्तर, चंद्रपुर पेटी, दुर्ग बस्तर।
जी सर, यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि हमारे पास तकरीबन दो से तीन मिनट का समय और शेष है हमारे सत्र के लिए।
जी जी।
जी सर।
तो यहाँ पर जो दूसरा है वो दुर्ग बस्तर और चंद्रपुर बेल्ट हैं और यहाँ पर जो है छत्तीसगढ़ और महाराष्ट्र दो स्टेट में ये पड़ती हैं।
हम्म
यहाँ पर बेलाडीला, यहाँ की जो मेन जो छत्तीसगढ़ की जो आयरन की जो मेन जो माइन है वो बेलाडीला है और उसका जो एक तरह से हम्प ऑफ ऑक्स, ऑक्स का जैसे डील होता है उसी के हिसाब पर
जी। यहाँ पर हम रिक्वेस्ट करेंगे कि जो प्रेजेंटेशन है वो स्क्रीन पर दिखाई जाए। जी।
जी। तो यहाँ पर जैसे तो, तो एक ऑक्स का जो एक बैल का जो डील होता है जिसको हम बैला डीला, बैल के डील के समान जो एक जो माइंस है वो यहाँ पर बेला डीला है जो छत्तीसगढ़ में है। और ऐसे ही जो दूसरी जो है बेला डीला के बाद में जो इसका जो आयरन निकलता है यहाँ पर वो ज़्यादातर जापान और साउथ कोरिया को हम लोग विशाखापट्टनम जो हमारा पोर्ट है उससे हम लोग एक्सपोर्ट कर देते हैं। ऐसे ही तीसरी जो बेल्ट हमारे देश की है बेल्लारी, चित्रदुर्ग और चिकमंगलूर और तुमकुर जो एरिया है, साउथ वाला पार्ट जो कर्नाटका वाला एरिया है, यहाँ पर कुद्रेमुख जो बेल्ट है, कुद्रेमुख जो माइन है वो इम्पोर्टेंट है। और कुद्रे का मतलब कर्नाटका में एक घोड़े के समान, घोड़े का जो मुख है उसके आकार की माइंस देखने को मिलती है, इसलिए इसका नाम कुद्रेमुख है। और ये एक तरह से कर्नाटका में है। बेलारी, चिकमंगलूर, तुमकुरु जो साउथ वाला एरिया है, जिसको ज़्यादातर ये जो है इस एरिया की ज़्यादातर जो अयस्क है, लोहा है, हम जापान और दूसरे जो कंट्रीज़ हैं वहाँ पर मैंगलोर जो हमारा पोर्ट है उससे हम लोग हम एक्सपोर्ट करते हैं। ऐसे ही जो फोर्थ पेटी है जिसको महाराष्ट्र गोवा बेल्ट बोलते हैं, वो एक तरह से हमारे देश की चौथी, जहाँ पर रत्नागिरी डिस्ट्रिक्ट है, रत्नागिरी डिस्ट्रिक्ट महाराष्ट्र का है, वहाँ पर एक बड़ा हमारी माइंस है। तो इस तरह से हमारे देश में चार माइंस देखने को मिलती हैं। ऐसे ही जो हमारा प्रोडक्शन है, अगर आयरन के प्रोडक्शन की बात हम करेंगे तो सबसे ज़्यादा जो उत्पादन है हमारे देश के अंदर वो ओडिशा है। ओडिशा सबसे ज़्यादा उत्पादन करता है। 2000 अगर 20-21 की बात करें तो यहाँ पर नियर अबाउट 52 परसेंट जो आयरन है उसका उत्पादन उड़ीसा स्टेट करता है। उसके बाद छत्तीसगढ़ 18 परसेंट के साथ, कर्नाटका 16.89 परसेंट एंड झारखंड जो है 10.48 परसेंट के लेकर के फोर्थ स्थित है। तो इस तरह से हमारे देश में चार जो बड़े स्टेट हैं आयरन के, वो उड़ीसा, छत्तीसगढ़, कर्नाटका और झारखंड है।
जी, तो ये तो चार आपको राज्य पता चले, आपने मैप में भी देखा और सर ने बहुत ही अच्छे से आपको डिटेल इन्फॉर्मेशन दी। और अभी समय बिल्कुल हमें अनुमति नहीं दे रहा है कि हम इस सत्र को आगे बढ़ाएं, इसे हमें यहाँ पर समाप्त करना होगा।
एक मिनट, एक मिनट।
सर बहुत ही संक्षेप में जानना चाहेंगे सर।
जी जी जी, एक लास्ट का जो इसी में जो लोहा है पढ़ रहे थे हम, लोहे में ही एक मैग्नीज का थोड़ा सा और है आप लोगों के कि मैग्नीज जो है वो भी लोह अयस्क यानी कि जो फेरस मेटल है उन्हीं में आता है।
जी
और ये जो है स्टील इंडस्ट्री होती है उसमें जो जैसे हम लोग मिश्र धातु बोलते हैं, एलॉय जो बनाते हैं, जैसे स्टील बनता है अच्छी ग्रेड का, तो लोहे के अंदर मैग्नीज मिलाया जाता है। तो मैग्नीज हमारे देश में कई माइंस में निकलता है यहाँ पर, और ये स्पेशली एलॉय बनाने में काम आता है। यानी कि एक टन अगर अपन को स्टील बनाना है तो उसमें लगभग दस किलोग्राम मैग्नीज जो है मिलाया जाता है। तो यहाँ पर इन इसका जो मैग्नीज है, इसका जो उत्पादन है हमारे देश में जो उत्पादन है, एक शॉर्ट में देख लें, मध्य प्रदेश जो जो सबसे बड़ा उत्पादक है मैग्नीज का, दूसरा महाराष्ट्र आता है, तीसरा उड़ीसा है, फिर कर्नाटका, फिर आंध्र प्रदेश। तो ये जो आंध्र ये है, ये बड़े उत्पादक हैं मैग्नीज के। और मैग्नीज जो है ज़्यादातर ब्लीचिंग पाउडर है या इंसेक्टिसाइड्स हैं या पेंट है, उसको एक तरह से बनाने में इसका यूज़ किया जाता है। जी
जी, तो मैग्नीज के बारे में भी आपको पता चला और इस सत्र को हम यहाँ पे समाप्त करना चाहेंगे। I am quite sure dear learners, आपको बहुत ही अच्छे से समझ में आया। हम बात कर रहे थे मिनरल्स और एनर्जी रिसोर्सेज के बारे में। यहाँ पर हम अपने विशेषज्ञ बीरबल सर आपको बहुत बहुत धन्यवाद करते हैं।
जी madam, thank you आपको भी।
Thank you so very much for your valuable informations और आपने इतनी अच्छी जानकारी दी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। यहाँ पर अपने सभी देखने वालों का धन्यवाद करते हुए हम आपसे कहना चाहेंगे कि आप यूं ही हमारे साथ बने रहें। बस कुछ ही पलों में हम वापस आएंगे आप सभी के समक्ष और हम लेकर आएंगे ऑनलाइन ट्रेनिंग प्रोग्राम। चार से पाँच बजे का सत्र रहेगा, एक घंटे का सत्र है और आज आखिरी दिन है इस ऑनलाइन ट्रेनिंग प्रोग्राम का। पाँच बजे का समय है सहयोग सत्र का, जिसमें हम बच्चों के मेंटल वेलबींग पर बात करते हैं और साढ़े पाँच बजे हम एक और स्पेशल सेशन के साथ हाजिर होंगे जो है नीपा का, जिसमें हम स्कूल लीडरशिप डेवलपमेंट पर बात करते हैं। किस स्कूल के बारे में आज बात की जाएगी और कौन स्कूल हेड हैं हमारे आज के गेस्ट, आपको बताया जाएगा उसी सत्र में। अभी फ़िलहाल मुझे रेणु भट्ट को दें अनुमति, आप यूं ही बने रहे हमारे साथ। नमस्कार।